सब्सक्राइब कीजिए S K official take को और दबाइए इस बेल के icon को ताकि आप देख सके हमारे नए वीडियो सबसे पहले।
Hey guys welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा notification pannel में जो Green Icon शो होता है उसे हम कैसे रिमूव कर सकते हैं, या फिर उस Green Icon से हमारा phone हैक हो सकता है कि नहीं, वो भी हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारे notification में कोई भी Green Icon शो नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर वो Green Icon कैसे आता है तो पहले हम वो देख लेते हैं। यहाँ पर जो Green Icon हमको शो होता है उसके एक नहीं दो रीज़न है। तो ये Green Icon इसलिए आता है क्योंकि कोई भी ऐप्स होती है जो हमारी लोकेशन को एक्सेस करती है या फिर हमारे फ़ोन के माइक्रोफोन को एक्सेस करती है, उस वजह से यहाँ पर Green Icon शो होता है। आपने देखा होगा जब भी आप फ़ोन पे बात करते हो जो डायल पैड होता है वो हमारे माइक्रोफोन को एक्सेस करता है, उस टाइम भी यहाँ पर Green Icon शो होता है। या फिर हम कैमरे से कोई रिकॉर्डिंग करते हैं उस टाइम भी यहाँ पर Green Icon शो हो जाता है। तो ये icon तभी शो होता है जब हमारा माइक या लोकेशन एक्सेस होता है, उस समय यहाँ पर Green Icon शो होता है। तो मैं आपको यहाँ पर करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर हम मैप को ओपन करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे हमने मैप को ओपन किया यहाँ पर एक Green Icon शो होने लगा है। और जैसे हम इसे हटाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये Green Icon यहाँ से हट चुका है। तो अब आपको पता चल गया होगा कि Green Icon हमारे फ़ोन में कैसे शो होता है। तो अब हम ये जानते हैं कि क्या इससे हमारा फ़ोन हैक हो सकता है और अगर हैक हुआ होगा तो वो आपको कैसे पता करना है। तो यहाँ पर हम फिर से मैप को ओपन करते हैं। तो ये मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फिर से Green Icon शो होने लगा है। तो अब आपको कैसे पता करना है कि कौन सी ऐप आपके Green Icon को शो कर रही है, तो उसके लिए आपको सीधे notification pannel को ओपन करना है। यहाँ पर जो न्यू मॉडल है उसमें आपको डायरेक्टली यहाँ पर शो हो जाएगा कि कौन सी ऐप आपके Green Icon को शो कर रही है। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हो मैप्स के आगे Green Icon शो हो रहा है, यानी कि मैप हमारी लोकेशन को एक्सेस कर रहा है। तो अभी हम इस पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो this app is access your location यहाँ पर लिखा हुआ भी है। तो अभी हम इसे गो it कर देते हैं। तो यहाँ पर आप ऐसे भी चेक कर सकते हैं कि कौन सी एप्लीकेशन आपके लोकेशन को एक्सेस कर रही है। तो अब ये जानते हैं कि आपका फ़ोन कोई हैक कर रहा होगा तो उससे आपको कैसे बचना है। तो उसके लिए आपको सेटिंग को ओपन करना होगा। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपको लोकेशन का ऑप्शन दिखेगा। लोकेशन आपके फ़ोन में ऊपर नीचे कहीं पर भी हो सकता है, तो आपको देख लेना है। तो अभी हम लोकेशन पे ओके करते हैं। यहाँ पर आपको सी आल पे क्लिक करना होगा।
उसके बाद आपको यहाँ पर सारे ऐप शो हो जाएंगे जो भी आपके फ़ोन में लोकेशन को एक्सेस कर रहे होंगे, लेकिन यहाँ पर आपको सिर्फ वही ऐप दिखेंगे जो आपने इंस्टॉल किए हुए हैं। तो यहाँ पर आपको मोर पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको शो सिस्टम पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके सारे सिस्टम के ऐप भी शो हो जाएंगे। सिस्टम के ऐप को हमने इसलिए शो किया है क्योंकि लकी पैचर की मदद से हो सकता है किसी ने आपके फ़ोन में सिस्टम में कोई ऐप इंस्टॉल की हो जिस वजह से आपके फ़ोन को हैक कर रखा हो। तो आपको सिस्टम ऐप में भी यहाँ पर देख लेना है कि ऐसा कोई ऐप तो नहीं जो आपने इंस्टॉल नहीं किया है और वो लोकेशन को एक्सेस कर रहा है, तो उस वजह से भी आपका फ़ोन हैक हो सकता है। तो उसकी परमिशन को आपको कैसे डिसेबल करना होगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर हमको जो ऐप्स दिख रहे हैं उन सभी की परमिशन को हमको बंद करना होगा। तो उसके लिए हम फ़ोन पे पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर आपको ऐप परमिशन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको लोकेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है, allow only while using the app. इसका मतलब ये है कि ये हमारी लोकेशन को तभी एक्सेस करेगा जब हम फ़ोन पे को ओपन करेंगे। और अगर आपके फ़ोन में ऑल टाइम का ऑप्शन सिलेक्ट है तो आपको उसे हटा देना है और ये वाला ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। तो अभी हमारे इसमें पहले से ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट है। और अगर आप चाहते हो कि फ़ोन पे हमारी लोकेशन को एक्सेस ना करे तो उसके लिए आपको डोंट अलाउ पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर ये सिलेक्ट हो चुका है। उसके बाद फ़ोन पे हमारी लोकेशन को एक्सेस नहीं कर सकता है, लेकिन हमको फ़ोन पे से कोई ख़तरा नहीं है, इसलिए हम इसे अलाउ रहने देते हैं और इसे बैक करते हैं। तो अब आपको ऐसे ही चेक करना है कि यहाँ पर कोई एप्लीकेशन तो नहीं जो आपने इंस्टॉल नहीं की है या किसी और ने आपके फ़ोन में इंस्टॉल की थी। उस ऐप को आपको यहाँ पर देखना है और उसके लोकेशन को आपको डोंट अलाउ कर देना है, तो फिर वो ऐप आपकी लोकेशन को एक्सेस नहीं कर पाएगा। और आप चाहें तो यहाँ पर माइक्रोफोन का ऑप्शन भी होता है, तो उसे भी आप बंद कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने इसे डोंट अलाउ कर रखा है, तो ऐसे आप इसे डोंट अलाउ कर सकते हो। तो यहाँ पर माइक्रोफोन और लोकेशन दोनों बंद हो जाएंगे। उसके बाद आपका जो green icon कंटिन्यू चल रहा था वो यहाँ से हट जाएगा। तो ऐसे आप इस green Icon को रिमूव कर सकते हो और अपने फ़ोन को हैक होने से बचा सकते हो। तो बस इस वीडियो में इतना ही।